होटल में अपने boyfriend या गर्लफ्रेंड के साथ पकड़े जाने पर आपको क्या करना चाहिए, इस वीडियो में हम यही बताने जा रहे हैं। वैसा ऐसा होना तो नहीं चाहिए, ऐसी हरकतें करनी भी नहीं चाहिए, लेकिन अगर आप कर रहे हैं और पकड़े गए हैं तो क्या करना चाहिए इस वीडियो में समझो। गूगल ट्रेंड्स और oyo रूम्स के डेटा के मुताबिक पिछले पाँच सालों में ऑनलाइन होटल बुकिंग की डिमांड दस गुना ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है। इसके अलावा साठ फीसदी बिना शादी किए हुए कपल्स अपने शहर के होटल्स में कमरा ढूंढते नजर आते हैं। जी कई बार कुछ अनमैरिड कपल साथ में क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के लिए या कहीं घूमने जाते वक्त होटल रूम बुक कर लेते हैं, लेकिन इसके लिए उन्हें कई बार सोचना पड़ता है। कई बार होटल्स अनमैरिड कपल्स को कमरा देने से मना कर देते हैं, तो कई केसेस में उन्हें पुलिस कार्रवाई से होकर गुजरना पड़ता है। कुछ फेक पुलिस वालों को भी केसेस वहां पर नोट किए गए हैं जो गलत हरकतें करते हैं, अभद्रता करते हैं। साथ में कई लड़कियों के साथ तो ये भी केस कई बार सुनने में आते हैं। तो ऐसे में ये सवाल तो उठना लाजमी है कि आखिर हमारे देश में अनमैरिड कपल्स के होटल में रुकने को लेकर क्या कानून, पुलिस इस तरह से उनके साथ बर्ताव करती है, क्या वो सही है? इससे जुड़े कई सवाल आपके जहन में भी होंगे। तो चलिए ज़रा आज इन्हीं सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो आपको यहाँ बता दें कि अनमैरिड कपल्स का एक साथ किसी भी होटल में रुकना कानूनन जुर्म नहीं है। जी हम यहाँ इस बात को एक बार फिर से दोहरा देते हैं ताकि इसे आप अच्छी तरह से जान लें कि किसी भी अनमैरिड कपल का होटल में एक ही कमरे में रुकना या फिर कुछ भी करना कानूनी रूप से बिल्कुल भी गलत नहीं है। कुछ भी करना मतलब कुछ भी करना, आपस में रिलेशनशिप कायम करना गलत काम मतलब जो इलीगल काम है वो नहीं कर सकते मिलकर। लेकिन हाँ, कुछ कानूनी शर्तों के साथ, अगर आप उन शर्तों के साथ किसी भी होटल में रुकते हैं तो कोई भी आपको इसके लिए परेशान नहीं कर सकता। एक बार ज़रा आप खुद ही सोच कर देखिए ना, जब हमारे देश में लोग लिव इन रिलेशनशिप में रह सकते हैं तो फिर होटल के कमरे में साथ रहने में आपत्ति क्या है। आपने कई बार अखबारों और न्यूज़ चैनल्स में भी ऐसी खबरें देखी होंगी जहाँ पुलिस ने किसी होटल पर रेड मारी, फिर वहाँ से कई कपल्स अपने चेहरों को कुछ इस तरह से ढकते हुए बाहर निकलते नजर आते हैं। समाज भी इन्हें बड़ी हीन भावना से देखता है। इतना ही नहीं, पुलिस के पकड़े गए इन कपल्स के घर वालों तक को बुलाकर उन्हें भी नीचा दिखाने से कई बार पीछे पुलिस नहीं हटती है। वह अक्सर ये ऐसी घटनाओं की बात करेंगे तो अनमेरिड कपल को कई अधिकार मिले हुए हैं, लेकिन कुछ लोग इन अधिकारों के बारे में जानते नहीं हैं। जैसे होटल में किसी अनमेरिड कपल का एक रूम में रुकना कानूनन गुनाह नहीं है। ऐसे में अगर पुलिस आपसे पूछताछ कर रही है तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। आपको आप खुद को मिले अधिकारों के तहत पुलिस से बात कर सकते हैं। होटल एसोसिएशन ऑफ इंडिया के मुताबिक ऐसा कोई भी लॉ नहीं है जो एडल्ट एज की 18 साल से ज़्यादा के लड़के लड़कियों को किसी भी होटल में एक कमरे में ठहरने से रोके, लेकिन हाँ, दोनों के पास आईडी कार्ड होना ज़रूरी है। कोई शंका होने पर पुलिस पूछताछ कर सकती है, लेकिन ऐसे में गिरफ्तार करने का अधिकार पुलिस को नहीं है। इसका मतलब साफ है, अगर आप बालिग हैं और आपने होटल बुकिंग के वक्त अपनी सही आईडी दी है तो भारतीय कानून के मुताबिक कोई भी केवल अपनी मर्ज़ी से होटल में ठहर सकता है। इनफैक्ट वो उस कमरे में कुछ भी करे, वो उनकी अपनी कॉल होती है। इसके लिए भी कोई उन्हें परेशान नहीं कर सकता। जी हाँ, क्योंकि वो 18 साल से ऊपर हो, ऊपर के हो चुके हैं। अगर दोनों अपनी मर्ज़ी से फिजिकल रिलेशन बना भी रहे हैं तो वो कानूनन में किसी भी तरह का जुर्म नहीं कर रहे हैं। अब बात करते हैं होटल की, यानी कई सिचुएशन में ऐसा देखा गया है कि होटल वाले भी पहले तो कपल को कमरा दे देते हैं और फिर बाद में उन्हें परेशान करना शुरू कर देते हैं, या फिर कई केसेस में होटल वाले अनमेरिड कपल्स को कमरा देने से ही मना कर देते हैं। तो बात पहले सिचुएशन की करते हैं। यहाँ फिर भी वही बात आती है कि अगर आपने उन्हें अपनी सही आईडी दी है तो ये उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो पहले पूरी तरह से उनकी जांच करे और फिर आपको कमरा दे, इसलिए वो आपको बाद में परेशान नहीं कर सकते। कंडीशन देने कि होटल के किसी अनमेरिड कपल को रूम देने से मना करने की है बात है तो वो उस होटल के अपने नियम हो सकते हैं। जी हाँ, कई होटल्स ऐसे होते हैं जो अनमेरिड कपल को कमरे नहीं देते और उन्होंने पहले ही मेंशन किया हुआ होता है, तो ऐसे में आपको रूम देने से मना कर सकते हैं, ज़्यादा उनका यह अधिकार है। यहाँ आपको हम बताना चाहेंगे कि हमारे देश में कई बार कोर्ट ने भी कई मामलों में ऐसे फैसले सुनाए हैं जिससे ये मालूम पड़ता है कि हमारे देश में मैरिड कपल्स का कमरा बुक करना गलत नहीं है। इनफैक्ट कुछ केसेज में तो यह जजमेंट तक सुनाई जा चुकी है। अगर आप अनमेरिड कपल्स को होटल कमरे नहीं देते तो ये उनके फंडामेंटल राइट्स का वॉयलेशन होता है। मतलब ये कि यहाँ ये अनमेरिड कपल कुछ गलत नहीं कर रहे हैं होटल में कमरा लेकर, बल्कि आप गलत कर रहे हैं उन्हें कमरा ना दे। अब हम आपको एक इंसिडेंट के बारे में बताते हैं। साल 2015 में मुंबई के एक इंसिडेंट बहुत चर्चा में आया था, जिसमें मुंबई पुलिस ने एक इलाके में कुछ होटल्स की में रेड की थी, जहां से उन्होंने 40 के करीब कपल्स को पकड़ा क्योंकि वो अनमेरिड थे, इसलिए पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। फिर बाद में उनके पेरेंट्स को बुलाया गया और उन पर 1200 फाइन भी ठोका गया। दोस्तों, ऐसे केसेस तो आए दिन हमें सुनने को मिलते ही रहते हैं। तो अगर कभी भी किसी भी अनमेरिड कपल्स के साथ ऐसा होता है तो आप पुलिस को ये बता सकते हैं कि आपका यह राइट है। ऐसा ये केस साल 2019 में कोयम्बटूर में देखा गया था। तब मद्रास हाईकोर्ट ने कहा था कि अगर हमारे देश में लिव इन रिलेशनशिप अलाउड है तो फिर अनमेरिड कपल्स का एक कमरे में रुकना भी गलत नहीं है और इस पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं की जा सकती। लेकिन हम यहाँ फिर से याद दिला दें, अगर आपके पास वैलिड आईडी प्रूफ है और आप बालिग है तो ही यह संभव है। वहीं सुप्रीम कोर्ट के कई बार ऐसे मामले में यह भी साफ कर चुकी है कि इंडियन मैरिड कपल्स होटल के कमरों में अगर फिजिकल रिलेशन बना भी रहे हैं तो आर्टिकल 21 के अनुसार यह उनका अधिकार है। तो दोस्तों, होटल्स में ना लोकल कपल्स यानी कि एक ही शहर के अनमेरिड कपल्स को कमरा बुकिंग करने की परमिशन नहीं होती, तो हो सकता है ये उस होटल के अपने नियम हो। इसलिए अगर कोई अनमेरिड कपल अपने किसी भी लोकल होटल में जाता है तो वहाँ कमरा बुक करवाने से पहले उस होटल के सारे टर्म्स एंड कंडीशन समझ ले। वहीं ये हुई वहीं ये तो हुई बात अनमेरिड कपल्स के होटल में कमरा बुक करवाने के लिए, लेकिन कई बार आपने ऐसे कपल्स को पार्क या फिर किसी पब्लिक प्लेस पर अजीब तरह की हरकतें करते देखा होगा। तो इसके लिए कानून क्या कहता है यह भी समझ लीजिए। यह बिल्कुल ही गलत, सार्वजनिक जगह पर फिजिकल नहीं हो सकते। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलते हैं एक नई नॉलेज भरी वीडियो के साथ।